नमस्कार दोस्तों, चलिए आपको ले चलते हैं यहाँ के एक शानदार शहर मेलबर्न में। मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया, भारत से आए जाइए ऑस्ट्रेलिया, सिडनी में मत पहुँच जाइएगा। तो ऑस्ट्रेलिया जहाँ पास कुछ हो रहा है और वो बेहद खास हो रहा है एग्ज़ाम की दृष्टि से जीएस पेपर टू और थ्री का सब्जेक्ट है ये। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री किशन रेड्डी जी पहुँच गए हैं यहाँ पास, एक ऐसे संगठन जिसका नाम है आतंकवाद के लिए कोई धनराशि नहीं, नो मनी फॉर टेरर। यहाँ हमारे जो मंत्री है उन्होंने कहा है कुछ, और वो साथ ही उन्होंने जो है चिंता जाहिर की है कि पाकिस्तान जो है भैया बाज नहीं आ रहा है। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क जो लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद हिजबुल मुजाहिदीन के थ्रू जो है भारत में आतंकवाद प्रायोजित करता है। <clears throat> तो साथ ही आपको ये तो पता ही है कि 2008 में मुंबई हमला हुआ था और 2001 में कहाँ तो संसद हमला हुआ था। तो इम्पोर्टेंट ये नहीं है, इम्पोर्टेंट है कि किशन रेड्डी जी ने क्या कहा है और उससे दो दो टर्मिनोलॉजी उत्पन्न होती है वो। तो पहली बात तो हमारी जो निकल के आती है वो छह बातें हैं, उसमें से पांचवी बात मैं आपको बताता हूँ। पांचवी बात है कि 2020 का जो सम्मेलन है नो मनी फॉर टेरर का, यहाँ पास देखिए ये जो सम्मेलन होगा हमारे प्यारे भारत देश में होगा। जी हाँ, भारत माता हमारे प्यारे प्यारे देश में होगा 2020 का। और इसके जो सहयोगी देश है ना, मतलब 65 देश हैं इसके, ये जो 65 देश हैं ये कहलाते हैं Egmont group, E G M O U N T. ये एगमोंट ग्रुप कहलाते हैं इसके सदस्य देश। किसके? तो आइए देखते हैं कि क्या कुछ बातें निकल के आती है। तो सबसे पहले इन्होंने कहा है कि भैया शांति सुरक्षा के लिए जो एग्रीमेंट हुए हैं यूनाइटेड नेशन के, संयुक्त राष्ट्र के, उन पर जो है वह जल्दी से जल्दी काम होना चाहिए, समग्र रूप से अंतिम रूप दे देना चाहिए उसको। इस बात को। दूसरी बात यह है कि एफएटीएफ के मानकों का जो है वह एकदम इम्प्लीमेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि फालतू बातचीत चल रहा है, बकवास नहीं होना चाहिए, इम्प्लीमेंट होना चाहिए एफएटीएफ का। राजनीतिकरण ना करें। क्या हो रहा है एफएटीएफ में ना, एफएटीएफ में अभी आपको पता होगा, हमने कुछ दिन पहले ही हमने डिस्कस किया था कि जो है वह पाकिस्तान को बोला जा रहा था कि ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे, लेकिन उसे बचा लिया किसने, चाइना ने। तो ये जो है इस प्रकार का पॉलिटिक्स ना हो, इस बात के बारे में बोला गया है। भारत ने इस बार अभी आतंकवाद के लिए नो मनी फॉर टेरर नामक जो सम्मेलन हुआ है वहाँ, तो राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए। और चौथी बात, कट्टरवाद के वित्त पोषण को रोक रोका जाए जल्दी से जल्दी। तो यहाँ जो है ये चार बातें आप याद रखें, कौन कौन सी? राजनीतिकरण, तुरंत इम्प्लीमेंटेशन और समग्र संधि। और एक बात ये कि आतंकवाद के लिए जो नया सम्मेलन, जो आने वाला भविष्य में सम्मेलन है, वो होगा भारत में। ठीक, इतनी बातें जब आपको पता चल जाती है तो एक शानदार बात और याद रखिए कि ये जो काम है मतलब एफ ए, ये जो सम्मेलन है, इसे कौन organise कराता है? तो वित्तीय खुफिया एजेंसी एफ आई यू. अच्छा, इसको शुद्ध हिंदी में ना वित्तीय खुफिया एकक भी कहते हैं, इकाई को एकक भी कहते हैं, तो इससे शुद्ध हिंदी में कहते हैं। तो यहाँ आप देखते हैं कि आतंकवाद के लिए धन नहीं सम्मेलन में सौ से अधिक देशों की वित्तीय खुफिया एजेंसी आयोजित कराती है। ठीक, ये बात आप जरूर ध्यान रखिएगा। तो मैं आपको एक शानदार बात बता ही दूँ, F I U financial intelligence unit जो सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी होती है, वित्तीय आसूचना एकक, है ना। तो इसका काम देखें, मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जो कानून बनता है ना, उसके तहत ये वित्तीय जानकारी प्राप्त करती है हमारी, मतलब नागरिकों की प्राप्त करती है और जो उसके देश में जो भी लोग हैं उनकी जानकारी प्राप्त करेगी। तो ये बात आपको पता है, वित्तीय जानकारी प्राप्त करेगी। अब उसका एनालिसिस करेगी, एनालिसिस करने पर के बाद ये या तो किसी नेशनल एजेंसी या फिर किसी भी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी से साझा कर सकती है सूचना, ठीक, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद। अब इसमें एक चीज़ और जोड़ता हूँ मैं कि आतंकवाद और क्राइम, इसको जो है रोका जा सके, तो ऐसा कुछ काम है किसका, एफ आई यू का, फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट, जो मनी लॉन्ड्रिंग के तहत काम करेगी, जानकारी प्राप्त करेगी, एनालिसिस करने पर सूचना साझा करती है। वित्तीय आसूचना एकक, जरूर याद रखिएगा, जीएस पेपर टू और थ्री का पार्ट है ये। अब आपसे एक सवाल है, ये इसकी साइट में ही दिया हुआ था, आप इसकी साइट में जाएंगे तो आपको मिलेगा ये बात कि क्या रेगुलेटरी एजेंसी है, तो बताया नहीं भैया रेगुलेटरी एजेंसी नहीं है, लेकिन हाँ रेगुलेटरी एजेंसी जैसे आरबीआई होती है हमारी, और हमारी कौन सी हो गई, सेबी हो गई, उसके साथ ये ज़रूर मिलकर काम करती है, मतलब जानकारी प्राप्त करना जैसे कोई काम रहेगा तो ये जरूर करेगी। ठीक, विदेश से साझा करती है जानकारी, तो बिल्कुल अगर आप उसकी कंट्रीज़ हैं, जैसे कि यहाँ पास हमारे कितने हैं <clears throat> 65, इस सम्मेलन में 65 देश हिस्सा लिए थे इस बार, ठीक, और 100 से ज़्यादा इस एजेंसी जो है ये देशों की उसने organise कराया था। तो जो जो देश भाग लिए हैं, मतलब इसके सदस्य देश हैं, वो जो सदस्य देश हैं उनके साथ जो है यह साझा करेगी, क्योंकि एग्रीमेंट हुआ उनके साथ। ठीक, तो ये बात आपको ध्यान रखना है रेगुलेटर रेगुलेशन का और साझा का, एफ आई यू. और एक बहुत ही शानदार बात है यहाँ पास कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, वाह, ये जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है एफ ए टी एफ, ये 1987 में था, जी सेवन देशों के द्वारा बनाया गया था। अब बोलेंगे कि जी सेवन देश क्या होता है भैया, हम आपको बता देते हैं कि जी सेवन अगर आपको यू देखिए फू जी आई सी अगर याद हो गया ना आपको, अब देखिए फू जी आई सी क्या है, तो फ्रांस, यूएस, यूके, ठीक, और जर्मनी और इटली और कनाडा, ये देखिए यहाँ। <clears throat> Canada, US, UK, France, Italy, Germany. तो ये जो देश हैं यही इसके पेरेंट हैं और एक इधर छुटकू सा जापान, इसे भी याद रखें, ठीक। <clears throat> तो ये जो देश हैं यही है इसको बनाने वाले एफएटीएफ को। 1987 में बना था, अंतर सरकारी संगठन है, सर बहुत पावरफुल एजेंसी होती है अंतर सरकारी संगठन, अपने आप में सबसे ताकतवर यूनिट अपने आप में होती है। काम क्या है? मानक बनाएगा, रूल बनाएगा, रेगुलेशन बनाएगा। किस चीज़ का बनाएगा? तो आप बताएँगे मनी लॉन्ड्रिंग नहीं करना है उस चीज़ के लिए बनाएगा, टेरर फंडिंग नहीं करना है उस चीज़ के लिए बनाएगा। और साथ ही एक और सबसे शानदार इंटरनेशनल अगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सिस्टम को जो तोड़े, ऐसे कोई रूल रेगुलेशन या फिर कुछ गड़बड़ हो रहा है तो उस पर ये तुरंत जो है वह रूल रेगुलेशन बनाने का काम करता है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का 1987 में बना था जी सेवन के द्वारा। जी हाँ, अब आपको हम एक और शानदार बता बताते हैं कि इस बार मुद्दा भी था जो कि बात हुई है। देशों की लिस्ट बनती है, क्या बनाते हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग देखते हैं, टेरर फंडिंग वाला देखते हैं और देखते हैं इसमें कि आ, क्या उस देश ने इस मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर कुछ काम किया है, ठीक ठाक किया है कि नहीं, टेरर फंडिंग के ऊपर किया है कि नहीं। अगर नहीं किया है तो उसको हम लोग डाल देते हैं लिस्ट में। तो एक एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं ग्रे लिस्ट में डाला जा सकता है उसको, डार्क लिस्ट में डाला सकता है या फिर ब्लैक लिस्ट में डाला सकता है। <clears throat> इतनी लिस्ट है, आप डाल सकते हैं। तो आप बोलेंगे, आपसे पूछेंगे हम कि इस बार पाकिस्तान का भी था कि उसको हम डाल रहे थे ना, हम ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए बात कर रहे थे, तो थोड़ा डर गया वो पाकिस्तान भी। तो भैया बोले कि चलो अभी तुमको ठंडे बस्ते में डाल देते हैं, क्योंकि चाइना ने बचा लिया था उसको। चलिए छोड़िए, भारत सदस्य है इसका, तो आप बताएँगे हाँ है, बिल्कुल सदस्य है। और वोटिंग राइट है क्या उसके पास? जी हाँ, ये भी है। तो ये कुछ बात है, भारत सदस्य वोटिंग राइट भी है, भारत के पास वोटिंग राइट है किसका? एफएटीएफ का। एक और ग्रुप होता है बहुत एकदम सिमिलर, ये हमेशा इसका जिक्र होता है एशिया पैसिफिक ग्रुप का, एकदम सिमिलर एफएटीएफ के, इंटर गवर्नमेंटल है। देखिए राइटिंग थोड़ा गलत गड़बड़ हो गया है यहाँ पास, है ना, इसको हम फिर से आपको बोलते हैं कि एपीजी है, एपीजी इंटर गवर्नमेंटल। ये एकदम मतलब इतना गंदा मैं खुद लिखा हूँ कि सॉरी उसके लिए, तो ये इंटर गवर्नमेंटल है। और काम इसका देखिए सेम एज जो था ना एफएटीएफ का, उसी के जैसा काम है। एक काम और इसमें जुड़ जाता है एपीजी का, वो ये है कि मास डिस्ट्रक्शन, यानी कि जो बेहद बड़ी मात्रा में जो विनाश करते हैं विस्फोटक, ऐसे विस्फोटक की फंडिंग को भी ये रोकता है। कौन? एपीजे, यानी कि वो जो ऊपर के तीन थे वो तो आएंगे ही, साथ में ही मास डिस्ट्रक्शन भी आएगा। ठीक, तो ये काम है एपीजे का। सिमिलर ग्रुप था एफएटीएफ से, इसलिए यहाँ लिखा हुआ है। भारत के पास वोटिंग राइट है दोनों का।
<clears throat> इतनी बात अगर हो जाती है तो ये बात जो इस जो आज की हमारी पेशकश थी उससे मिलती जुलती है। लेकिन ज़रूर याद रखिएगा इन पाँच बातों को कि क्या कुछ हम हमारी फ्यूचर की पॉलिसी रहेगी इसको लेकर, ठीक, इन चार बातों को, और ये ज़रूर 2020 में चालू होता है। आपने देखा कि वित्तीय खुफिया एजेंसी जो है वह क्या है। सो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मैं इसे अब क्लोज करता हूँ। Thank you.